हेलो स्टूडेंट्स, क्या हाल है स्टूडेंट्स? होपफुली सब बढ़िया होंगे और बढ़िया से अपनी तैयारियों में लगे होंगे। मैंने ना आपको एक बात तो मैंने एक वीडियो बनाई है why to afraid of UPSC CSAT, जरूर देखिए, प्लेलिस्ट में एक दो सेक्शन नीचे होगी, देखिएगा जरूर, बिकॉज उस वीडियो को देखने के बाद ना आपको गलतियों का पता चलेगा कि एस्पिरेंट क्या गलतियां करते हैं और आपको किन गलतियों को नहीं करना एग्जामिनेशन हॉल में। क्योंकि देखो, एग्जाम क्लियर ना होने के दो बेसिक रीजंस होते हैं, दो बेसिक रीजन होता है। सबसे पहला, एक तो आपने तैयारी नहीं की, आप ऐसे करो और आपने एग्जाम दे दिया। नंबर दो, आपने अपनी गलतियों से ना सीख के वही गलतियां दोबारा कर दी। तो दूसरा रीजन मुझे बहुत वैलिड लगता है। पहला रीजन तो बहुत रेयर चांस है क्योंकि बच्चा तैयारी ना करके जाए, ठीक है, वो तो चलो ना मतलब उसकी मैं बात चर्चा नहीं करूंगा यहाँ। बट मैं यहाँ पे जो चर्चा करने वाला हूँ ना स्टूडेंट्स, वो मैं चर्चा करने वाला हूँ मेथड नंबर दो की, जो आप फेलियर के लिए अपनाते हैं। वो क्या है? अपनी गलतियों से ना सीखना। उस वीडियो में, उस एक वीडियो में आपको ये पता चलेगा कि आप लोग कैसी कैसी गलतियां करते हो, क्या क्या चीज़ों को अवॉइड करना। तो देखिए उस वीडियो को, बहुत आपको आनंदित लगे, बहुत अच्छा लगेगा आपको उस वीडियो को देख के और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा जो आगे जाके काम आएगा। <coughs> सो Simplification वन की आप वीडियो देख ही चुके हैं, <coughs> ठीक है, उसमें प्रीवियस ईयर के हमने चार से पांच क्वेश्चन किए थे। अब उसी का दूसरा पार्ट है Simplification टू। चलिए इसको करते हैं स्टूडेंट्स। चलिए Simplification टू को आज हम डिस्कस करने लगे। बिफोर दिस एक बात बताइए, आपके हिसाब से क्या आपको तैयारी अभी शुरू कर देनी चाहिए या तैयारी के मिड में होनी चाहिए? देखो मेरे हिसाब से ना आपकी तैयारी अभी तक शुरू हो जानी चाहिए अच्छे से। अगर अभी भी कोई बच्चा ये कह रहा है कि सर मुझे राइट पाथ नहीं मिल रहा, मेरे पास आओ, I will guide you the right path, मैं आपको सही गाइड पाथ दूंगा और वो पाथ है ये। abhipedia का अर्ली कोर्स शुरू हो चुका है जिसमें csat का न्यू बैच है और कोर्स की डिटेल क्या है इसमें देखिए, टाइमिंग रहेंगी आपकी तीन से साढ़े चार, हफ्ते में चार दिन क्लासेस होंगी। अब why this batch is so special, ये बैच क्यों स्पेशल है, लेट मी टेल यू। देखो सबसे पहली बात है, डेली का थर्टी मिनट्स का ना आपका डाउट सेशन रहता है इसमें, डेली का थर्टी मिनट्स का डाउट सेशन है ही है इसमें, वो मैंडेटरी है, चार तीन से साढ़े चार क्लास तो है ही है, प्लस थर्टी मिनट्स का डाउट सेशन है जो पिछले आप लेक्चर्स कर चुके हैं या आपको जो प्रैक्टिस शीट मिल रही है, ठीक है। आपके पास क्या टोटल लेक्चर्स वन एट्टी प्लस हैं, आपको नब्बे लेक्चर मिल रहे हैं, पचास क्वांट के मिल रहे हैं, पच्चीस लॉजिकल के और पंद्रह क्या मिल रहे हैं आपको इंग्लिश के लेक्चर्स मिल रहे हैं। प्रीवियस ईयर लेक्चर कितने मिलेंगे स्टूडेंट्स, पंद्रह। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने मिलेंगे आपको, पचास प्लस। लाइव मेंटरशिप सेशंस कितने मिलेंगे, थर्टी, जो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज यहाँ पे आपको एक नेगेटिविटी जो है ना उसको पॉजिटिविटी में बदलने का पूरा पूरा मौका मिलेगा, आपको पता चलेगा क्या गलतियां नहीं करनी। अगर कोई भी इंक्वायरी हो nine five one triple seven.
one six five one इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। और इस बैच की पूरी डिस्क्रिप्शन, पूरा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। नंबर दो, we have a WhatsApp group जहां पे सारे अपडेट्स आते हैं, सब कुछ अपडेट होता है, तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। So please go and check. Clear? चलिए चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ आज के। <coughs> देखो, in an examination a student score 4 marks for each correct answer and lose 1 mark for every wrong answer. If he attended all 60 questions and secure 130 marks, the number of question he attempted correctly is. ये लैंग्वेज बेस्ड आपका Simplification का क्वेश्चन है। देखो मैं मानता हूं, देखो इसका मतलब आपके पास right question plus wrong question total मिला के कितने हैं? 60 क्वेश्चन है आपके पास, <coughs> है स्टूडेंट, 60 क्वेश्चन है। इसका मतलब राइट क्वेश्चन क्या आपके पास, अगर मैंने माना राइट क्वेश्चन मेरा एक्स है तो रॉन्ग क्वेश्चन कितना हुआ, बस ये बात समझने की थोड़ी सी बात, ठीक है। इसको प्लस हटाओ जरा। मैं कहता हूँ राइट क्वेश्चन अगर मेरे एक्स थे तो रॉन्ग क्वेश्चन कितना, 60 माइनस एक्स। क्वेश्चन क्या कह रहा है, टोटल नंबर ऑफ मार्क्स कितने आपके पास, 130। इसका मतलब अगर मैं मार्क्स की बात करूं, अगर एक क्वेश्चन, अगर राइट क्वेश्चन मेरे एक्स है और एक क्वेश्चन 4 नंबर का है, तो क्या जो सही उत्तर है या जो सही आंसर्स हैं उससे मुझे चार एक्स नंबर मिलेंगे? सोच के देखिए, बिल्कुल यही मिलेगा। अगर मेरे पास टोटल मिला के 130 नंबर हैं और ये मेरे पास हैं जो मेरे गलत क्वेश्चन है, और हर गलत क्वेश्चन में कितना नंबर कट रहा है, माइनस वन। ये समझने वाली बात है कि रॉन्ग क्वेश्चन को मुझे नेगेटिव में कंसीडर करना, बस इतनी सी बात अगर ये समझ आ गई तो क्वेश्चन भी इजीली हो जाएगा। तो ये कितना, four x minus of sixty minus x is equal to कितना, one thirty. Four x minus sixty plus x is equal to कितना आ गया, 130। तो बेटा ये कितना आ गया, five x minus sixty is equal to one thirty. तो फाइव एक्स की वैल्यू कितनी हुई, 190। एक्स कितना हो गया, 38। यानी मेरे जो राइट क्वेश्चन थे वो 38 थे और दूसरे वाले कितने हो गए रॉन्ग क्वेश्चन 22। यही तो पूछा है मुझसे। देखो ये तो रहा अब एक इक्वेशन वाला तरीका। अब आप कहोगे सर राइट हैंड साइड क्यों छोड़ रखा है? अब राइट हैंड साइड पे यही क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा एलिगेशन से। आप कहोगे सर इसमें एलिगेशन कैसे लग सकता है? वो भैया मैं लगा के दिखाऊंगा ना, वो मेरा काम है, आपका काम है देखना और इसको पेपर में अप्लाई करना। डन। अब मेथड नंबर 2 क्या कहता है, देखो टोटल 60 क्वेश्चन है। मैं कहता हूं कि अगर सारे के सारे क्वेश्चन राइट होते, 60 क्वेश्चन है, सारे के सारे राइट हैं, तो 6 चौका कितना हो गया, तो 240 मेरे नंबर आते। क्लियर। अगर मैं कहता हूं रॉन्ग, मेरे सारे के सारे क्वेश्चन रॉन्ग आते, एक क्वेश्चन का एक नंबर कटेगा तो मेरे नंबर कितने आते, माइनस सिक्सटी। और अल्टीमेटली मेरे जो नंबर है वो कितने आ रहे हैं, 130। ये समझिए <coughs> कि सारे के सारे क्वेश्चन ठीक होते तो मेरे को 240 नंबर मिलते, सारे के सारे क्वेश्चन गलत होते तो मुझे माइनस सिक्सटी मिलते, और अल्टीमेटली दोनों को जब जोड़ के देखा तो मुझे कितने मिल रहे हैं, 130। कर दीजिए माइनस, देखो 130 माइनस ऑफ माइनस सिक्सटी रेशो 240। देखो थोड़ी सी सतर्कता रखनी है इस तरह के क्वेश्चन को करते हुए जब आप एलिगेशन लगा रहे हैं। बस आपने कभी लिखा हुआ बड़े में से कुछ, कुछ नहीं करना, आपने क्रॉस में ये ध्यान रखना बड़े में से छोटे को माइनस करना है। तो ये कितना हो गया 190 और ये कितना हो गया मेरे पास 110, यानी नंबर ऑफ क्वेश्चन की रेशो कितनी आ गई 19 रेशो 11। यानी मैं कह सकता हूं कि मेरे पास 19 और 11 30 यूनिट की नंबर कितने हैं 60, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हुई 2, क्योंकि ये जो मेरी रेशो है ना नंबर ऑफ क्वेश्चन की रेशो है। डन, ये मेरी किसकी रेशो है स्टूडेंट्स, नंबर ऑफ क्वेश्चंस की। अगर एक यूनिट की वैल्यू 2 है तो 19 की वैल्यू कितनी हुई 38, जो कि मेरे क्या थे राइट वाले, और ये कितने रहेंगे 22। यही आंसर था देखो मेरे पास, क्लियर। तो ये क्वेश्चन मैं प्रेफर करूंगा एलिगेशन एंड मिक्सचर से। ये क्यों करके दिखाया, क्योंकि अधिकांश जगह पे इस तरह से ये प्रश्न सॉल्व हो सकता है आपके पास। डन, चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a regular week there are 5 working days, for each day the working hour is 8। देखो भाई अगर मैं एक वीक की बात करूं, 5 दिन है और 8 घंटे हैं, ठीक है। A man gets rupees two point four zero per hour for regular work and rupees three point two zero for overtime. Regular के लिए कितना समय मिला मुझे, सॉरी पैसे कितने मिले 2.40 और ओवर टाइम के कितने मिले मुझे 3.20, ठीक है, per hour for overtime. If he earns 432 for 4 weeks. देखो भाई एक वीक की ये बात हुई तो 4 वीक की कितनी होगी, चार आठ पंजे चालीस, एक सौ साठ आवर। एक सौ साठ आवर तो वो आवर हो गए जो मेरे विदाउट ओवर टाइम के नॉर्मल के, तो पहले इसी को निकाल लो भाई 160, तो total money, total money received in 4 weeks वो कितना होगा 160 घंटे और एक घंटे का कितना है चौबीस बटा दस, तो ये कितना हो गया मेरे पास, देखो देखो भाई सोलह दूना तीन सौ बीस और सोलह चौके चौंसठ, तो ये कितना होगा 384, ठीक है जी, गलत तो नहीं हो गया। इसको कहने कैसे किया, सोलह इंटू बीस प्लस चार, कैलकुलेशन को आसान करो, 320 और सोलह चौके चौंसठ, three eighty four. So remaining कितना बचा, रिमेनिंग बचा आपके 432, minus of three eighty four, यानी कितना बचा? 48 बचा। इसका मतलब ये 48 कहाँ से आएँगे? ओवर टाइम से। तो कितना ओवर टाइम रहा होगा? 48 बटा thirty two into of ten, तो सोलह तीन अड़तालीस, सोलह तीन बत्तीस, तो तीन पंजे कितना हो गया आपके लिए? 15। क्लियर? देखो यहाँ से कितना आया था? 160 और 15 कितना हो गया आपके पास? ऑप्शन नंबर बी 175। तो इजी क्वेश्चन था, बट कैलकुलेशन थोड़ा सा परेशान किया आपको इस क्वेश्चन में, तो चलेगा क्योंकि इजीली आप इसको कर पाएंगे। क्लियर? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही था। तो भाई प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। A man could buy a certain number of notebook for 300. If each notebook cost rupees 5 more, he could have bought 10 notebooks less for the same amount. Find the price of each notebook. देखो मैंने माना नोटबुक, मैंने मान ली x और इसका प्राइस मान लिया मैंने y। अब इस क्वेश्चन को कैसे करना है ध्यान से देखना, बिकॉज ये बड़ा कैलकुलेटिव क्वेश्चन है। मैं आपको ऑप्शन लेके इस क्वेश्चन को आराम से करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो इसका मतलब अगर मैं नोटबुक और, अ, price of each, price of each notebook, इसका मतलब टोटल जो मेरे पास एक्स इंटू वाई है वो कितना आएगा? 300। सिंपल, ठीक है। कहने का मतलब क्या कि एक नोटबुक कितने की है मुझे नहीं पता, मैंने एक्स मान लिया, और नंबर ऑफ नोटबुक्स आपके पास मान लिया एक्स, और टोटल जो एक बुक का प्राइस है वो वाई है, तो total number of books into एक बुक का प्राइस वो कितना होगा? 300। सिंपल बात। अब वो क्या करें, ईच नोटबुक कॉस्ट 5 मोर, यानी each cost notebook cost 5 more, यानी प्राइस कितना हो गया? 5 प्लस 5। He could have bought 10, uh, notebook less, यानी कितनी कम होगी? एक्स माइनस 10, और ये किसके बराबर होगी? ये भी 300 के बराबर है। अब वो कह रहा है कि अगर एक नोटबुक का प्राइस 5 रुपए बढ़ जाए, यानी जो वाई था वाई प्लस 5 हो गया, तो आप क्या करोगे, आपके साथ हो क्या रहा, आप 10 नोटबुक कम लेके आओगे। मल्टीप्लाई करो, X Y plus five X minus ten Y minus fifty is equal to कितना, 300। देखो भाई एक्स वाई की वैल्यू 300 है, तो ये तो कट गया मेरे पास, तो कितना बचा five x minus ten Y is equal to fifty. अब ध्यान से देखो, मैं कुछ बता रहा हूं आपको, मुझे क्या दिया हुआ है, मुझे बताना है price of the each notebook, यानी मुझे वाई दिया हुआ है, मुझे वाई दिया हुआ, देखो एक्स इंटू वाई कितना है मेरे पास, एक्स इंटू वाई है 300, ठीक है। अगर मैं पहले वाई 15 लेता हूं, अगर मेरा पहले वाई 15 था तो ये कितना आएगा, एक्स इंटू 15 इज इक्वल टू 300, तो एक्स कितना आ गया, 20 आ गया। अगर वाई 15 तो एक्स कितना, 20। सोच के देखिए। अब आप, क्योंकि अगर आप इसको सब्स्टिट्यूट करोगे ना, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी और वो फिर एक लंबा चौड़ा आंसर निकलेगा, कोई फायदा नहीं उसका। इक्वेशन बना के फिर फैक्टर बनाओगे, फिर आंसर वही आना, तो इससे बड़े ऑप्शन ले लो, ठीक है। इसका मतलब y अगर 15 था, x कितना था 20, तो 20 पंजे 100 माइनस दस गुना पंद्रह, तो देखो ये कितना आ गया, सौ माइनस डेढ़ सौ माइनस पचास आ गया। तो भाई ये तो मेरा आंसर हो नहीं सकता, ऑप्शन नंबर ए तो सारा सर हो गया गलत, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू उठाओ, देखो उल्टा कर दो, y अगर मेरे पास बीस है तो x पंद्रह आएगा, यही आएगा। सेकंड इक्वेशन में क्या बोला है, यहां पुट करो जरा, five into fifteen minus of twenty into ten, देखो ये भी पचास नहीं आ रहा, सेवेंटी फाइव माइनस दो सौ, तो भाई ऑप्शन नंबर बीस भी गलत हो गया। दोबारा देख लो, y कितना अपने पास दो सौ और ये पचहत्तर, ठीक है। नंबर तीन, ये ऑप्शन नंबर वन था, ये ऑप्शन नंबर तीन था। ऑप्शन नंबर तीन क्या कह रहा है मेरा कि अगर y मेरे पास दस है, y अगर दस है तो x कितना आएगा थर्टी, ठीक है। अब क्या दिया देखो, five into thirty minus of ten into ten, देखो ये कितना आ गया एक सौ पचास माइनस सौ कितना आ गया पचास, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी ही अपना <coughs> सही उत्तर है। इस क्वेश्चन को आपने ऐसे करना है क्योंकि ये क्वेश्चन कैलकुलेटिव पेपर में आने के बहुत आसान है, क्लियर। तो इंपॉर्टेंट है, प्लीज ऐसे क्वेश्चन को कीजिए, लाइक शेयर और सब्सक्राइब चैनल को भी कीजिए। Thank you. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। <coughs> चलिए ये है आपके पास csat 2020 से क्या दिया है, a frog tries to come out of a dried well 4.5 metre depth with slippery well. Every time the frog jumps 30 centimetre, slides down 15 centimetre. What is the number of jump required for frog to come out of the well? देखो मेरी बात सुनो, सपोज करो ये वेल है, ठीक है, ये है साढ़े चार सौ सेंटीमीटर। <coughs> आपने इसको क्या करना है, ऊपर चढ़ाना, सबसे बड़ी बात, ठीक है। वो कह रहा है एवरी मिनट, यानी फर्स्ट मिनट में क्या हो रहा है मेरे पास, थर्टी सेंटीमीटर अप जा रहा है, और सेकंड मिनट में क्या कर रहा है वो पंद्रह सेंटीमीटर नीचे आ रहा है। तो दो मिनट में अल्टीमेटली वो क्या हो रहा है, पंद्रह सेंटीमीटर चढ़ रहा है। बच्चे गलती क्या करते हैं, बच्चे गलती क्या करेंगे, साढ़े चार सौ बटे पंद्रह कर देंगे, जो कि सरासर गलत है। <coughs> बेटा एक बात बताओ, इसका मतलब आपने सेकंड आवर में तो उसको सेकंड मिनट में तो उतार दिया। हमेशा क्या करना, आपने लास्ट मिनट की बात करो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन में आप करो, लास्ट मिनट में क्या होगा, लास्ट मिनट में जो फ्रॉग है वो कितना चलेगा और वो यहां पे आके बैठ जाएगा। Try to understand what I am saying. Last का एक मिनट बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज लास्ट के एक मिनट में फ्रॉग जंप करेगा ऊपर, फिर वो नीचे क्यों आएगा, ऐसे ही होने वाला है। इसका मतलब जो बचा हुआ डिस्टेंस कितना है मेरे पास, अब ये 420 उसको करना है मैनेज। अगर दो मिनट में वो क्या जा रहा है पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह की जगह कितना जाना है चार सौ बीस, यानी चार सौ बीस बटा पंद्रह गुना, तो पंद्रह कितना हो गया क्या अट्ठाईस पे, तो ये भी क्या जाएगा, तो ये क्या जाएगा भाई अट्ठाईस पे गया। तो वो क्या कह रहा है मुझे, ठीक है, तो ये कितना टाइम चला गया, ट्वेंटी एट टाइम चला गया। ठीक है, अच्छा मिनट नहीं है ये, it's not minute it times, यानी एक जंप में क्या हुआ, यानी सेकंड में नहीं सेम अटेम्प्ट में नीचे आ जाएगा। यानी मैं कहूँ एक जंप में कितना है ये, इसको थोड़ा देख लेना, मैंने शायद मिनट में कंसीडर कर लिया, इसको दोबारा बताता हूँ। हो क्या रहा है, फ्रॉग ऊपर जा रहा है, उसी टाइम वो नीचे आ रहा है, ठीक है, यानी लास्ट जंप में जब वो ऊपर पहुँच जाएगा तो वो नीचे आएगा ही नहीं, यहाँ तक तो क्लियर है। इसका मतलब एक जंप का अल्टीमेटली उसका डिस्टेंस कितना है, पंद्रह, पंद्रह ना होकर कितना है चार सौ बीस, तो इसको भी क्या करो अट्ठाईस से गुना, यानी ट्वेंटी एट जंप में वो कितना कर लेगा चार सौ बीस मीटर, और लास्ट के एक जंप में तो वो पहुँचा ही हुआ तीस, तो आंसर कितना आ गया ऑप्शन नंबर बी ट्वेंटी नाइन। इसको थोड़ा सा प्लीज दोबारा बता देता हूँ मैं, मैंने शायद मिनट में ले लिया इसको क्योंकि जो क्वेश्चन था वो मिनट वाला था, मेरे दिमाग में वही घूम गया। हो क्या रहा है, फ्रॉग ऊपर चढ़ गया, जैसे ही है फ्रॉग ऊपर चढ़ रहा है, एक मिनट में तीस चढ़ा, उसके बाद पंद्रह नीचे आ गया, यानी एक जंप, फिर मिनट कह रहा हूँ सॉरी, एक जंप में वो पंद्रह सेंटीमीटर ऊपर चढ़ रहा है, बट लास्ट जंप में तो मुझे ऊपर चढ़ाना है ना, क्योंकि लास्ट जंप में अगर आपको उसको ऊपर नहीं चढ़ाओगे तो वो फिर स्लिप हो जाएगा। तो हमेशा इस केस में लास्ट के एक जंप की बात करो, लास्ट जंप, लास्ट के जंप में वो ऊपर चढ़ गया, इसके बाद चार सौ बीस मीटर कवर करना है, क्लियर। वो कितने में होगा अट्ठाईस जंप में। A lift has the capacity of eighteen adult और thirty children, how many children can board the lift with twelve adult. देखो आपके पास क्या है, एटीन अडल्ट हैं और आपके पास क्या है थर्टी चिल्ड्रन है। सबसे पहले इनका एलसीएम ले लो, मैंने मान लिया नाइन्टी एक्स इनका एलसीएम है, ठीक है, टोटल नाइन्टी है। तो एक अडल्ट के लिए क्या होगा, नाइन्टी एक्स बाई अठारह यानी कितना थ्री एक्स होगा, और एक चाइल्ड के लिए क्या करूंगा मैं, नाइन्टी एक्स बाई थर्टी यानी कितना, और सॉरी फाइव आएगा ये, ये आएगा फाइव एक्स और ये कितना आएगा थ्री एक्स। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, अब वो क्या कह रहा है, how many children can board the lift with, मतलब नाइन्टी एक्स टोटल वेट मैं कैरी कर सकता हूँ। एक अडल्ट की बात करूँ तो पाँच एक्स वेट होगा, एक चिल्ड्रन की बात करूँ तो थ्री एक्स। वो कह रहा है बारह अडल्ट हैं, यानी बारह अडल्ट हैं तो इनका वेट कितना होगा, बारह गुना पाँच एक्स यानी साठ एक्स होगा। बचा कितना तीस एक्स, इसका मतलब तीस एक्स बचा, बचा कितना मेरे पास तीस एक्स, और ये क्या आ सकता है भाई तीन एक्स से डिवाइड कर दोगे तो कितना आ गया आपके पास आंसर दस। Option number B is the right answer of this brilliant question. Clear? So that was very good question. Clear? चलिए होपफुली आपको ये पांच क्वेश्चन बड़े से पसंद आए होंगे। अब मैं बात करूं वो चीज़ की जो बहुत स्पेशल है, जो अलग है और सिर्फ और सिर्फ यहीं पे अवेलेबल है, वो क्या है मेरे Micro Courses. Micro Courses एक सुंदर सटीक आपके पास मेथड है किसी भी पर्टिकुलर चैप्टर को आपको क्रैक करने का। जैसे मैं बात करूं नंबर सिस्टम के बड़े सारे क्वेश्चन आते हैं, Simplification के बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो इस तरह के चैप्टर्स को आप कैसे करेंगे, कैसे इसको एनालाइज करेंगे, कैसे इसको करेंगे, मैं आपको अभी बताऊंगा और इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्लियर?
चलिए, सो चूज एग्जाम CSAT. देखिए यहाँ पे सारे वीडियो कोर्सेज हैं, टेस्ट कोर्सेज हैं और ये हमारा है माइक्रो कोर्स है, Micro Courses. जैसे मैं बात करूं यहाँ पे अगर आप कोई भी चीज़ डिस्कस करना चाहते हैं तो यहाँ पे अपना 10 डिजिट का मोबाइल नंबर डालिए, कॉल मी कीजिए और या व्हाट्सएप, जैसे आप कहेंगे टीम जुड़ेगी। और ये है हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक, तो यहाँ पे आप जुड़ सकते हैं। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा। Done. Next is math and mental ability. जैसे मैं बात करूं, आप जैसे बात करें पूरा बटन 3363 का है, बट आपको करना ही नंबर सिस्टम है, क्योंकि नंबर सिस्टम ऑलमोस्ट 25% कंटेन कर रहा है क्वेश्चन आज के टाइम में CSAT में। तो नंबर सिस्टम कितने का है? सिर्फ और सिर्फ 324 का 10 धमाकेदार लेक्चर्स है और कोई भी लेक्चर एक सवा एक घंटे से कम का बिल्कुल भी नहीं है। क्लियर? ऑलमोस्ट आपके पास 9 वेब नोट्स और 421 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है इसमें। नेक्स्ट बात करूं Simplification के, अभी हमने किए है 2 सेशन इसके, ऑलमोस्ट 15 से 16% Simplification आ रहा है सिर्फ 114 का। 4 वीडियो लेक्चर है इसमें, एक वेब नोट्स और 117 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। इस तरीके से आप रीजनिंग और इंग्लिश का भी माइक्रो कोर्स अवेलेबल आप ले सकते हैं किसी भी चैप्टर का। सो प्लीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। और इस वीडियो को अपने लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.